नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने मनपसंद यूट्यूब चैनल Indian Agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे makka me sundi का control kaise karenMakka, अर्थात हमें मक्का में पहली स्प्रे कब करनी चाहिए, दूसरी कब करनी चाहिए, पहली स्प्रे में कौन सी दवा का प्रयोग करना चाहिए, दूसरी में कौन सी करना चाहिए, जिससे हमारे जो पौधे हैं वो मोटे होकर चले, तंदुरुस्त होकर चले और उनके अंदर इल्लियाँ भी ना लगे। यदि किसान भाई हम शुरुआत में इल्ली का control कर लेते हैं तो हमारी फसल सुचारू रूप से चलती रहती है। यदि किसान भाइयों हमारी मक्का की फसल में एक बार इल्ली लग जाए तो उसका control करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी देखा जाता है कि जो भुट्टा आता है उसके अंदर भी इल्ली का प्रकोप हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि आपको मक्का की फसल में कितने स्प्रे करने चाहिए और कौन-कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो आप वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। किसान भाइयों, मैं समय-समय पर आपके लिए खेती से संबंधित हर प्रकार की वीडियो, आपकी सब्जी की फसल है, आपके अनाज की फसल है, आपकी गन्ने की फसल है, आपके आलू की फसल है, आपकी मक्का की फसल है, किसी भी प्रकार की आपकी फसल है उसके बारे में वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो आप जो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दिया करें। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं कि मक्का की फसल में हमें पहली दूसरी स्प्रे कौन सी करनी चाहिए और कब करनी चाहिए। तो किसान भाई, जब हमारी मक्का की फसल लगभग दो से चार पत्ती के आसपास की हो जाए तो उस समय हमें अपनी मक्का की फसल में बिना इंतजार किए पहली स्प्रे लगा देनी चाहिए। और हमें पहली स्प्रे में ऐसी दवा का प्रयोग करना चाहिए जिसे लगाने के बाद में हमारी जो मक्का की फसल में इल्लियाँ अगर बन चुकी हैं तो वो भी मर जाएं और आगे के लिए इल्लियाँ ना आए किसान भाइयों, अर्थात आगे को हमारी फसल में इल्लियाँ ना लगें। तो ऐसी भी दवाइयाँ मार्केट के अंदर आती हैं, लेकिन आपको समय से और सावधानीपूर्वक इस दवा का इस्तेमाल सही तरीके से पहली स्प्रे में कर लेते हैं तो दूसरी स्प्रे में केवल हल्की फुल्की दवाई लगाने की आवश्यकता पड़ेगी और आपकी जो फसल है एकदम स्वस्थ होकर चलेगी, पौधे मोटे होकर चलेंगे और फसल एकदम हरी भरी रहेगी किसान भाइयों। यदि हमारी फसल हरी भरी रहेगी तो उस पर भुट्टा भी अच्छा आएगा। किसान भाई, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें मक्का की पहली स्प्रे में कौन कौन सी दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसके लिए किसान भाई आपको मार्केट से लेकर आनी है। एक टेक्निकल आता है इमामक्टो बेंजेट पाँच परसेंट एस जी फॉर्म में। ये रॉकेट के नाम से भी आता है किसान भाइयों, मिसाइल के नाम से भी आता है, बहुत नामों से इसे कंपनियां देती हैं, लेकिन आप किसी अच्छी कंपनी का लें। टेक्निकल ज़रूर याद रखें, इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी। ये आपको पंद्रह ग्राम प्रति पंप के हिसाब से, जो पंद्रह लीटर वाला पंप होता है उसके हिसाब से आपको, यानी एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से, जो आपका पंद्रह लीटर वाला पंप है उसमें आपको पंद्रह लीटर पानी में पंद्रह ग्राम दवा की आवश्यकता पड़ेगी किसान भाइयों। मैं आपको पंद्रह लीटर वाला पंप इसलिए बता रहा हूँ कि किसान सभी तरह की खेती करते हैं, छोटे किसान भी बड़े किसान भी, तो आप इसे अच्छे से अपने खेत में बांट लेंगे। यदि आपकी फसल ज़्यादा है तो आप इसे थोड़ा बढ़ा सकते हैं, यदि कम है तो आप इसे घटा सकते हैं। तो आपको ये लेकर आनी है। दूसरा इसके साथ में आपको लेकर आना है किसान भाइयों साइफर मैथ्रिन पच्चीस परसेंट वाला। ये बहुत सस्ता प्रोडक्ट है, तो इसकी यदि हम डोज की बात करें तो आपको 30 एम एल प्रति पंप के हिसाब से इसे इसमें ही ऐड करना है। यदि आपकी फसल की ग्रोथ आपको बढ़ानी है तो इसके साथ आपको एन पी के उन्नीस उन्नीस का ऐड करना है किसान भाइयों। एन पी के उन्नीस उन्नीस की डोज आपको रखनी है, ये 100 ग्राम प्रति पंप के हिसाब से रखनी है किसान भाइयों। अब किसान भाइयों, इसमें हमें ऐसी चीज़ ऐड करनी है जिससे हमारे खेत में जो इल्लियाँ है वो मर जाएँ और आगे के लिए इल्लियाँ ना लगें। तो आपको इसमें ऐड करना है किसान भाइयों डिटर्जेंट पाउडर, जिससे हम कपड़े की धुलाई करते हैं। इसकी यदि हम डोज की बात करें तो आप इसे 25 से 30 ग्राम प्रति पंप के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसके जो घोलने का तरीका है ये बहुत ज़रूरी है किसान भाइयों। जब इसका आप घोल बनाएं तो आपका जो एन पी के उन्नीस उन्नीस है इसे आप अलग घोलें और उसके बाद पंप में डाल दें। ऐसा ना करें कि सभी दवाइयों को एक जगह मिक्स ना करें। एन पी के को आप बिल्कुल अलग घोलें, उसके बाद इसमें मिक्स कर सकते हैं। और घोल बनाने के बाद में किसान भाइयों आप अपनी फसल पर इसका स्प्रे कर दें। स्प्रे अच्छे तरीके से करें ताकि जो पौधे हमारे पूरी तरीके से तर हो जाएँ। स्प्रे करने का जो सही समय है वो आप दोपहर के बाद करें। यदि हम सुबह के समय में स्प्रे करते हैं तो ओस बहुत ज़्यादा होती है, और जब ओस बहुत ज़्यादा होती है तो जो हमारी दवाई है वो पत्तों पर बेकार ही सूख जाती है, कुछ नीचे गिर जाती है और पत्ता उसे पूरी तरीके से अंदर नहीं ले पाता, क्योंकि वो पहले से ही उसके अंदर पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। और यदि हम सुबह को स्प्रे कर देते हैं तो इसलिए आप हमेशा शाम के समय में स्प्रे करें। जब भी स्प्रे करें साफ़ पानी का इस्तेमाल करें और साफ़ टंकी का इस्तेमाल करें। यदि किसान भाई आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में पूरी जानकारी देने की और कोशिश करूँगा। यदि आपके कुछ बात समझ में नहीं आ रही है इस वीडियो के अंदर तो आप मुझे दोबारा कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उस आपको उसका जवाब तुरंत देने की कोशिश करूँगा। यदि किसान भाई मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.